सहज तीन, कहानी लोभ। समरीक एक लोभी आदमी था। एक सुबह उसने देखा उसका दोस्त पवन अपने घर को जा रहा है। समरीक ने उससे पूछा, क्या बात है, इतनी सफाई और सजावट चल रही है? पवन ने उत्तर दिया, किसी को बोलना मत, सिर्फ तुम्हें बता रहा हूँ। आज मेरे यहाँ पर भगवान आने वाले हैं। अरे आएंगे तो कुछ देकर ही जाएंगे, इसलिए उनके लिए घर सजा रहा हूँ। समरीक सुनकर सोच में पड़ गया। उसने पूछा, लेकिन आएंगे कहाँ? पवन ने कहा, पूरब की ओर से। समरीक ने सोचा, पूरब में सबसे पहले मेरा घर है, क्यों ना मैं भी तैयारी कर लूँ, भगवान ज़रूर पहला घर जाना पसंद करेंगे। घर आकर उसने अपने घर को पूरी तरह सजा लिया। उसके बाद जैसे ही शाम हुई, समरीक पत्नी के साथ भगवान का इंतज़ार करने लगा। आधी रात तक इंतज़ार करने के बाद भी जब भगवान नहीं आए तो समरीक ने पत्नी से कहा, हम लोग घर के अंदर हैं, इसलिए शायद भगवान नहीं आ रहे हैं, हमें दरवाज़ा खोलकर बाहर ही रहना चाहिए, भगवान चुपचाप आना चाहते हैं। फिर दोनों घर से बाहर आकर इंतज़ार करने लगे। उसी समय एक चोर घूम रहा था। उसने चादर से पूरे शरीर को ढक रखा था। जब उसकी नज़र समरीक के घर पर पड़ी तो वो चौंक गया। दरवाज़ा खुला था, यह देख वह चुपचाप घर के अंदर चला गया। समरीक चोर को ही भगवान समझ बैठा। जैसे ही चोर अंदर गया वह खुशी से झूम उठा, अब भगवान कुछ ना कुछ देकर ही जाएंगे। चोर ने अंदर जाकर सारा कीमती सामान जमा कर लिया। वह सामान लेकर निकल गया। थोड़ी देर बाद समरीक पत्नी के साथ अंदर गया। उसने देखा कि सभी कीमती सामान गायब है। उसने माथा ठोक लिया। वह समझ गया था कि वह लुट चुका है। तो बच्चों, ये थे लोभ की कहानी। कुछ पाने की इच्छा में समरीक ने जो उसके पास था वह भी गवा दिया। इसलिए हमें लोभ नहीं करना चाहिए।